गेहूँ के आटे और पालक की बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी आज आपके लिए लेकर आई हूँ। बच्चे तो मांग मांग कर खाएँगे, हर रोज़ टिफ़िन में यही ले जाने की जिद करेंगे। जो बच्चे पालक नहीं खाते हैं वो भी शौक से खाएँगे, तो आप इसे ज़रूर बनाइएगा। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमने पालक को उबाल लिया है दो मिनट के लिए, ज़्यादा ओवर बॉयल नहीं करना है। इसमें हरी मिर्च और अदरक डाल देंगे और इसका बढ़िया सा फाइन पेस्ट तैयार कर लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये पालक का जो पेस्ट है वो रेडी है। इसको हम एक बोल में निकाल लेंगे। इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक और अच्छे से मिक्स कर देंगे। और बाकी का इसमें ज़्यादा कुछ भी नहीं डालना है। अब सिंपल सा लेना है आपको गेहूँ का आटा, और आटा उतना ही डालना है कि आपको इसका डो लगाने के लिए पानी की ज़रूरत ना पड़े और ज़्यादा पालक का इस्तेमाल हो जाएगा। इस तरीके से आटा डालते जाइए जितनी ज़रूरत हो और अच्छे से डो की तरीके से लगा लीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर ये डो लगाने में बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं किया है और आप देख सकते हैं हमारा जो डो है वो बढ़िया से रेडी हो गया है। अब हम इसमें एक चम्मच देसी घी डालेंगे और इसे अच्छे से मसल करके आटे को चिकना कर लेंगे। तो आटा भी हमारा रेडी है और अब हम चलते हैं आगे की स्टेप की तरफ। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इसकी लोइयाँ कट कर लेंगे। तो इस तरह से मीडियम साइज़ की मैं यहाँ पर लोई कट कर रही हूँ। जितनी बड़ी आप रोटी बनाते हैं ना, उससे थोड़ा सा बड़ा रखेंगे बस। कट करने के बाद हमें क्या करना है, एक लोई लेंगे और इसको रोटी की तरह ही पतला बेलना है। बहुत से घरों में क्या होता है कि बच्चे पालक नहीं खाते हैं। अब बच्चे पालक नहीं खाते हैं तो हमें कुछ ना कुछ तो ट्रिक लगानी पड़ेगी उनको हेल्दी खिलाने के लिए। तो यहाँ पर लोई को हमने सूखे आटे से कोट कर लिया और अब हम इसे रोटी की तरह ही पतला बेलेंगे। ये देखिए, जैसे पतली आप रोटी बनाते हैं ना, उतना ही पतला बेल के रेडी कर लिया हमने। ये देखिए, किनारे से इसे थोड़ा सा पतला कर देना है, इस बात का ध्यान रखिएगा, किनारे थोड़े पतले रखने हैं। तो यहाँ पर मैंने इसे बेल कर तैयार कर लिया। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच शेजवान chutney. आप चाहें तो इसकी जगह पिज़्ज़ा सॉस का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप टोमेटो केचप का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये जो शेजवान chutney है ना, इससे जो नाश्ता बनेगा वो बहुत ही टेस्टी चटपटा सा होगा। पूरी रोटी में लगा दीजिए, बस किनारे से थोड़ा सा छोड़ देना है। और इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी बारीक कटी हुई प्याज, एक साइड पे डालना है आपको। थोड़े से बारीक कटे हुए टमाटर और टमाटर के बीज हटा देने हैं आपको। और यहाँ पर थोड़ी सी शिमला मिर्च डाल देंगे। स्टफिंग आप जितनी ज़्यादा डालना चाहें उतनी डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर हमने थोड़ा-थोड़ा पनीर भी डाला है छोटा-छोटा काट के। कॉर्न डाल देंगे। थोड़े से जाएंगे इसमें चिली फ्लेक्स। अगर आपके बच्चे तीखा नहीं पसंद करते हैं तो आप इसे बिल्कुल स्किप कर सकते हैं।
थोड़ा सा हम इसमें डाल देंगे ऑरिगेनो, थोड़ा सा नमक भी डाल देंगे। सॉस में नमक रहता है तो नमक ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा हमने इसमें मोजरेला चीज़ डाली है, आप चाहें तो बिना चीज़ डाले भी बना सकती हैं। थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डाल दिया और बस इसे इस तरह से पलट के ऐसे चिपका देना है। तो साइड में अगर आप सॉस नहीं लगाएंगे, थोड़ा सा छोड़ दीजिएगा तो ये बहुत अच्छे से चिपक जाएगा। अब आपको क्या करना है कि एक फोक लेना है और इसमें इस तरह से ऐसे डिज़ाइन भी बन जाएगी और ये खुलेगा भी नहीं। तो अच्छे से दबा दीजिए और ये हमारा रेडी है। और हल्का सा हम इसे हाथ से थोड़ा सा प्रेस करेंगे और इसके बाद चलते हैं आगे की स्टेप की तरफ। तो यहाँ पर गैस पे हमने एक तवा गरम होने के लिए रखा है। थोड़ा सा घी लगा करके इसे चिकना कर लेंगे और इसके बाद हम अपना ये पालक का जो नाश्ता हमने तैयार किया है इसमें रख देंगे। साइड से थोड़ा थोड़ा सा घी डाल देंगे और इसे एक साइड से पहले थोड़ा सा सिकने देंगे, फिर इसे पलट देंगे। सभी तरफ से इसे अलटते पलटते हुए बढ़िया सा गोल्डन क्रिस्प होने तक सेकना है। तो जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करिएगा, बहुत ही मज़ेदार नाश्ता बनेगा। अगर आपके बच्चे पालक नहीं खाते हैं तो शौक से खाएंगे और आप इस रेसिपी को टिफ़िन में दे सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से दोनों तरफ से हमने घी लगा दिया और किनारे से इसे ऐसे दबा के सेक लेना है जिससे कि ये कहीं से भी कच्चा ना रहे। और फिर इसे ऐसे खड़ा करके भी थोड़ा सा सेक लेंगे। ये देखिए सभी तरफ से हमारा जो नाश्ता है वो अच्छे से सेक चुका है। तो अब हम इसे निकाल लेते हैं और इस तरह से कट कर दीजिए और बच्चों के टिफ़िन में डाल दीजिए, बच्चे शौक से खा लेंगे। मैंने यहाँ पर मोजरेला चीज़ डाली थी, आप चाहें तो मोजरेला चीज़ की जगह प्रोसेस चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर बिना चीज़ के बना सकते हैं। लेकिन बच्चों को क्या है ना, चीज़ ज़्यादा पसंद होती है, इसलिए मैंने इसमें थोड़ी सी चीज़ डाली है। और मैं इसे सर्व कर रही हूँ टोमेटो केचप के साथ। बहुत ही मज़ेदार पालक की रेसिपी है, ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी कैसी लगी हमें फीडबैक में भी ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।